दोस्तो आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, आप देख रहे होगे कि आज मैं कहीं और ही बैठा हूँ, अपने स्टूडियो में नहीं हूँ, एक्चुली मैं बैठा हूँ एक पार्क में, एक चिल्डरेन पार्क में, यहाँ पे मुझे यह तरह का बिजनस आइडिय एक नया बिजनस आइडिया है, इसके अंदर आप बहुत ही कम इंवेश्मेंट के साथ एक अच्छा खासा बिजनस बना सकते हो, मैं यहाँ पे पार्क आया था गूमने के लिए, लेकिन मुझे अचानक से यह चीज दिखी, तो मैंने सोचा क्यों ना आप सब के साथ सामने लाया जाए, एक नया बिजनस आइडिया है, दीखे, यहाँ पे नया बिजनस आइडिया क्या है, यहाँ पे आपको इंवेश्मेंट लगेगा, 20-25,000 रुपए, 30,000 रुपए के बीच का इंवेश्मेंट है, दोस्तों इसमें इंवेश्मेंट बहुत जादा नहीं है, वन इनवेश्मेंट करके, किस लिए, तो मैं आपको बताता हूँ, जैसा कि यह चिल्डरन पार्क है, यहाँ पे बहुत सारे बच्चे, अपने माबाप के साथ, बहुत सारे फैमिली यहाँ पे आती है, अपने बच्चों के साथ आते हैं, तो यहाँ पे खेलने-खुदने की श से चलाता है, और उस पे वो क्या करता है, कि छोटे-छोटे बच्चे, उनको बिठा कर घुमाता है, और एक राउंड घुमाने का वो 50 रुपय चार्ज करता है, दोस्तों इसके अंदर आप समझ सकते हो, कि एक राउंड घुमाने का 50 रुपय चार्ज करता है, और इस कार को लेने के लिए इस एलेक्ट्रिक टोई कार को लेने के लिए जादा से जादा 20-30,000 रुपए के बीच में इन्वेस्टमेंट आता है आप ले सकते हो जैसा आप लेना चाहिए आपने बजट के हिसाब से आप समझे लोग की 20-25,000 रुपए का एक कार लेते हैं इस पार्क में औ तो पार्क वाले क्या करते हैं कि एक मंथली अमाउंट चार्ज करते हैं कि आप 2,000-4,000 रुपए महीना में लोगा आप अराम से हमारे पार्क के अंदर अपना बिजनस कर सकते हो उसमें क्या है कि आप फिर वो कार खरिद के पार्क वाले से बात कर लिए पार्क में आप फि एक रांट करके अगर समझ लो आप पार्क अंदर आते हो तो अगर आप एक दिन में 20 बच्चे को भी इंगर रांट करवाते हो ना यह तो एक दिन में आपका चार्ज कितना है पार्क वाले का चार्ज है 5,000 रुपय एक महीने का आपने पार्क वाले को भी चार्ज दे दिया तो भी आपके पास बच रहा है profit सुखा profit 20,000 रुपय 20,000 रुपय में देखते हैं कि अगर आप खुद कार operate नहीं करते हो आप कोई operator रखते हो operator को आप 5,000-8,000 रुपय salary भी देते हो तब भी आपके वास बच रहा है 12,000 रुपय अगर 10,000 रुपय देते हो तो आपके पास बच रहा है 10,000 रुपय आपने invest कितना क्या था? 20-30,000 रुपय के बीच में और पहले महीने से आपको 10,000 रुपय की profit है सारा चीज काटने के बाद 10-12,000 रुपय की तो ये business opportunity दिखा मुझे यहाँ पे एक कमेज का बच्चा मतलब लड़का है वो ये काम इस पार्क के अंदर कर रहा है वो उसने गाड़ी खरीदा इस पार्क वाले से बात किया उसको पार्क वाले ने बोला 5,000 रुपय चार्ज लगेंगा 5,000 रुपय में क्या है कि वो पार्क के अंदर चला सकता है उसकी permission प्लस उसकी कार की बैटरी जो चार्ज करने की है वो भी पार्क का बिजली से चार्ज करता है तो उसको बिजली बिल भी अलग से नहीं भरना पड़ता 5,000 रुपय के अंदर उसका वो सारा चीज है और मैंने इससे बात किया तो उसका कहना है कि डेली का मैं 15-20 बच्चों को घुमा देता हूँ ये एक average किसी दिन ज्यादा भी होता है Saturday, Sunday को किसी दिन थोड़ा कम भी होता है तो approximately अगर हम 15 लोगों को अभी अगर लेके चलते हैं तो 7500 रुपय डेली के आते हैं आप इसके हिसाब से अंदाजा लगा आत सकते हो 7500 रुपय अराम से एक महीने के आते हैं जिसमें ये 5000 रुपय देता पार्क वाले को बाकी सारा पैसा इसका खुद का क्योंकि इसकी खुद की गाड़ी है और ये खुद से ऑपरेट करता है इसलिए ये सिर्फ पार्क वाले का जो चार्ज है वो कटता है और बाकी सारा का सारा पैसा इसका तो दोस्तो इसके अंदर आप समझ सकते हो कि यह बहुत बहुत बिजनस अप्रोच रेटी है, आपके दिमाग में भी यह चीज नहीं आया होगा, यहाँ पे आप समझ सकते हो कि आपके एरिया में कोई चिल्डेन पार्क है या कोई ऐसा स्पेस जहाँ पे बच्चे ढहर सारे खेलने के लिए आते हैं, साम को फैमिलीज खेलने आती है अपने बच्चों के साथ, तो वहाँ पे आप इस बिजनस को सुरूख कर सकते हो, मानलो अगर कोई पबलिक एरिया है, तो वहाँ तो आपको चार्ज भी देने की ज़रुत नहीं पड़ेगी, वहाँ पे आपका जि इसमें आपको बहुत ज़्यादा काम भी करने की ज़रुत नहीं है, अगर बड़ा स्पेस है, तो आप एक के जगा, दो, चार, पांच, जैसे-जैसे हो, आप अपने बिजनस को बढ़ा सकते हो, दोस्तों, आई होप आपको ये बिजनस बहुत पसंद आया होगा, आप सब स आपसे ही को रिक्वेस्ट है, अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगता है, तो आप प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और सब्सक्राइब करने के बाद सबसे ही एक इन्पॉर्टेंट काम की वेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए, क्योंकि उसके बिना मैं जो भी वीडियो लेकर आऊंगा तो नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुंचेगी, जिसके वज़े से आप वीडियो मिस कर दोगे, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो इस वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए, यहीं पर एंड करते हैं, तो मिल नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए, जय हैंड